बीजेपी अध्यक्ष राकेश सिंह ने कमलनाथ सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में तीन मुख्यमंत्री हैं, जिनमें से दिग्विजय सिंह सुपर सीएम हैं और उसके बाद कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया का नंबर है। देखिए रिपोर्ट। कांग्रेस सरकार पर भाजपा का निशाना, एमपी में तीन मुख्यमंत्री हैं, बोले राकेश सिंह। दिग्विजय सिंह को बताया सुपर सीएम। कमलनाथ सरकार पर बरसे राकेश सिंह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो दिवसीय दौरे को लेकर भाजपा ने कमर कस ली है, लिहाजा प्रदेश अध्यक्ष ने रणनीति बनाना शुरू कर दी। इसी कड़ी में कार्यकर्ताओं की बैठक लेने आए प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने कमलनाथ सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि एमपी में तीन सीएम काम कर रहे हैं, लेकिन उनमें से दिग्विजय सिंह सुपर सीएम की भूमिका में हैं और वही सरकार चला रहे हैं। उसके बाद कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम आता है। मध्य प्रदेश की जनता तीन मुख्यमंत्रियों के बीच में से अपना मुख्यमंत्री तलाशने की कोशिश कर रही है।
आज मध्य प्रदेश में तीन तीन मुख्यमंत्री हैं, लोगों को समझ में ही नहीं आता कि कौन मुख्यमंत्री वास्तव में निर्णय करने वाला है। जो चित्र दिखाई देता है उसके आधार पर तो ये लगता है कि दिग्विजय सिंह जी मतलब सुपर चीफ मिनिस्टर और सरकार वही चला रहे हैं। उसके बाद फिर कमलनाथ जी आते हैं और फिर सिंधिया जी आते हैं। तो पूरे प्रदेश में लोग तीन मुख्यमंत्रियों के बीच में से अपना मुख्यमंत्री ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं।
वहीं उन्होंने कहा कि 16 फरवरी को धार में होने वाली पीएम मोदी की सभा में धार और jhabua ratlam लोकसभा सीट के अलावा 20 विधानसभा क्षेत्रों के कार्यकर्ता शामिल होंगे। पीएम की सभा का संदेश पूरे मालवा निमाड़ में जाएगा।
16 तारीख को देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी, उनका आगमन धार हो रहा है। धार में वो दो लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं के साथ-साथ पूरे क्षेत्र की जनता को संबोधित करेंगे। धार लोकसभा और jhabua ratlam लोकसभा। इसके अलावा ujjain की एक विधानसभा होगी, barwani की दो विधानसभाएं होंगी। ऐसी लगभग 19-20 विधानसभाओं के कार्यकर्ताओं के साथ-साथ जनता से वो संवाद करने जा रहे हैं।
मीडिया से चाय पर चर्चा के दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह से जब पूछा गया कि मामा यानी Shivraj Singh Chouhan लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, तो उन्होंने कहा कि कौन मामा। हालांकि बाद में वो संभलते हुए बोले कि Shivraj Singh Chouhan हमारे आदरणीय नेता हैं, वो चुनाव लड़ेंगे या नहीं ये पार्टी संगठन तय करेगा।
मामा जी मतलब?
शिवराज जी। राज
अब देखिए, फिर आप लोग बोलते हैं, फिर मैं बोलता हूं, तो आप कहते हैं कि
राजेश राजेश राठौर है प्रभात किरण से। राजेश जी प्रभात किरण।
आपने कहा आपका मामा जी चुनाव लड़ेगा क्या?
सुधीर शिंदे जी सुधीर शिंदे जी एक मिनट सुधीर शिंदे।
देखिए वो हमारे
अच्छा।
देखिए वो हमारे सम्मानीय नेता हैं Shivraj Singh Chouhan जी। पार्टी इसके बारे में फैसला करेगी कि उनको चुनाव लड़ना है या उनको चुनाव नहीं लड़ना है।
गौरतलब है कि भाजपा को विधानसभा चुनाव में मालवा में बड़ा नुकसान हुआ था और मालवा निमाड़ में बीजेपी की हार की वजह से वो सत्ता से बाहर हो गई है। यही कारण है कि फिर से पार्टी कार्यकर्ताओं को एकजुट करने का प्रयास किया जा रहा है और खुद प्रदेश अध्यक्ष कार्यकर्ताओं से सीधे बात कर रहे हैं और उनकी नाराजगी दूर करने का प्रयास भी कर रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.